जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल jacpur पे। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि आप लोगों का तेरह तारीख को वीकली टेस्ट होने वाला है और अकॉर्डिंग टू सिलेबस आप लोगों को जो पढ़कर जाना है वो रेखा और कोण को पढ़कर जाना है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग काफ़ी इंपॉर्टेंट सवालों को देखेंगे और ऐसा नहीं है ऐसा नहीं है कि ये सवाल जो है सिर्फ आप लोगों के वीकली टेस्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आप लोगों का फाइनल एग्जाम भी दिन प्रतिदिन नज़दीक आते जा रहा है। उसके बाद Half yearly exam की भी सूचनाएं जो है आप लोगों को जल्दी मिल जाएगी। तो चलिए आप लोगों को हम डायरेक्ट सवाल पे लेके चलते हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से और धीरे धीरे आप लोगों को समझाने का प्रयास करेंगे। कोशिश करेंगे कि आप लोगों को आज का इस वीडियो में कुछ सीखने को मिले। तो अभी से वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए, घंटी वाले आइकन को दबाइए ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर जाए। कह रहा है दो बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखा क्या कहलाती है। मान के चलिए एक बिंदु यहाँ पर है और एक बिंदु यहाँ पर है। अगर इन दोनों बिंदुओं को हम जोड़ दें तो ये जोड़ने वाली जो रेखा है ये क्या कहलाएगी आपको बताना है। तो इसको हम लोग रेखा खंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रेखा खंड, क्योंकि ये खंड में विभाजित हो गया। हमने इस पर क्या लगा दिया? बाउंड्री लगा दिया। खंड क्या होता है? टुकड़ा। तो हमने क्या कर दिया? बाउंड्री लगा दिया कि यहाँ से स्टार्ट हुआ और यहाँ ख़त्म हुआ। तो इस तरह से इसको हम लोग क्या बोलते हैं? रेखा खंड बोलते हैं। ठीक है, याद रहेगा। अगला सवाल है हमारा, एक न्यून कोण होता है। अब आपसे पूछा गया एक न्यून कोण क्या होता है। तो न्यून कोण का जो मान होता है ना वो होता है नब्बे डिग्री से कम। जितने भी नब्बे डिग्री से कम होगा वो न्यून कोण होगा। तो कभी-कभी आप लोगों का जो डिग्री में वैल्यू देगा, कभी-कभी आपको फिगर में दे सकता है। आपको बोलेगा बताइए ये क्या है, न्यून कोण है कि नहीं है। तो हाँ, ये न्यून कोण है, क्योंकि जो नब्बे डिग्री का जो फिगर होता है वो इस तरह से बनता है, नब्बे डिग्री का एंगल। तो जब कभी भी इससे कम होगा तो या तो ऐसे बनेगा, या तो ऐसे बनेगा, या तो ऐसे बनेगा। तो ऐसे जब भी बनेगा तो नब्बे डिग्री से कम हो जाएगा। लेकिन अगर आप ऐसे बना दिए, इस तरह से फैला के बना दिए, तो ये तो क्या हो गया, ये नब्बे से अधिक हो गया, ये नब्बे था, लेकिन आपने ऐसा नहीं बनाया, आपने ऐसा बना दिया, तो ये क्या हो जाएगा, नब्बे से अधिक हो जाएगा। तो ये अधिक अधिक कोण में चला जाता है। तो नब्बे से कम वाले को क्या बोलते हैं, न्यून कोण बोलते हैं, इसको याद रखिएगा। एक पूर्ण कोण यानी कि टोटल सर्कल में जो कोण बनता है, पूर्ण कोण क्या कहलाता है, यानी कि कितने डिग्री का होता है, तीन सौ साठ का होता है। पूर्ण कोण का मतलब क्या होता है हम आपको समझाते हैं। देखिए ये आपका ये है, पूर्ण कोण का मतलब यहाँ से यहाँ तक पूरे में एंगल बनेगा। अब आपको समझ में नहीं आया, देखिए नब्बे कैसे बनता है, ऐसे बनता है। चलिए ठीक है, अगर मान लीजिए कि हम इस वाले एंगल को ना लेकर के हम इधर वाले एंगल को ले लेते हैं, ये कितना बना, नब्बे बना, बना ना। अब चलिए हम इधर वाले एंगल को ना लेकर के हम इधर वाले एंगल को ले लेते हैं, ये भी नब्बे बनेगा, ठीक है, और ये भी आपका नब्बे बनेगा। तो नब्बे यहाँ, नब्बे यहाँ, नब्बे यहाँ और नब्बे यहाँ, तो टोटल अगर हम जोड़ दें तो कितना हो जाएगा, नौ चौक छत्तीस, यानी कि टोटल तीन सौ साठ। ठीक है, तो जो एक पूर्ण कोण होता है वो कितना का होता है, तीन सौ साठ डिग्री का होता है, याद रखिएगा। प्रतिवर्ती कोण होता है, जो प्रतिवर्ती कोण होता है वह एक सौ अस्सी से अधिक और तीन सौ साठ से कम होता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आप सभी को। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा कि एक सरल कोण होता है। अब आपको एक सरल कोण के बारे में आपको बतानी है। ठीक है, तो जो सरल कोण होगा ना वो जो होगा वो एक सौ अस्सी डिग्री कहलाएगा।
तो सरल कोण को याद रखने का सबसे आसान ट्रिक है कि हम आपको बता देते हैं, एक सरल रेखा याद रखिएगा, ये सरल रेखा है, यहाँ से यहाँ तक का कोण, तो ये आपका कितना होता है, नब्बे होता है, इधर भी कितना नब्बे, नब्बे नब्बे मिला के कितना हुआ, एक सौ अस्सी। अब आपसे जो पूछा है वो पूछा है एक अधिक कोण का होता है वैल्यू, यानी कि अधिक कोण का आपको मान बताना है। तो नब्बे से जो बेसी होगा और एक सौ अस्सी से जो कम होगा उसको हम लोग क्या बोलते हैं, अधिक कोण बोलते हैं। याद रखिएगा अधिक कोण का मतलब हो जाएगा नब्बे से तो बेसी होना चाहिए लेकिन एक सौ अस्सी से कम होना चाहिए, वो अधिक कोण के अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए अगला सवाल है हमारा, वह कोण जो नब्बे से अधिक तथा एक सौ अस्सी से कम हो क्या कहलाएगा? तो वह कोण जो नब्बे से अधिक होता है और एक सौ अस्सी से कम होता है उसको हम लोग अधिक कोण कहते हैं। अभी आप लोगों को क्लियर हो गया था। नेक्स्ट सवाल है कि वह कोण, ठीक है याद रखिएगा, नेक्स्ट जो सवाल है कि वह कोण जो जीरो डिग्री से अधिक तथा नब्बे से कम होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, न्यून कोण बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं, न्यून कोण बोलते हैं, है ना। चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल है हमारा, वह कोण जो एक सौ अस्सी डिग्री से अधिक और तीन सौ साठ डिग्री से कम होता है वो क्या कहलाता है? अब देखिए पहला आपने क्या सीखा, फिर से रिवीजन करवा देते हैं आप लोगों का। पहला आपने सीखा कि जो कोण नब्बे डिग्री से कम होगा, जो नब्बे डिग्री से कम होगा यानी कि डाउन, कम का मैंने नीचे वाला तीर बनाया, कम होगा क्या कहलाएगा, न्यून कोण। क्या कहलाएगा, न्यून कोण। अच्छा, जो कोण नब्बे डिग्री से अधिक होगा लेकिन एक सौ अस्सी के बॉर्डर तक जाके रुकेगा वो कहलाएगा अधिक कोण, वो कहलाएगा अधिक कोण। अब बोल रहा है आप एक सौ अस्सी पे जाके रुक गए थे, अब बोल रहा है एक सौ अस्सी से लेकर के तीन सौ साठ के बीच का कोण क्या कहलाएगा? तो एक सौ अस्सी से लेकर के तीन सौ साठ के जो बीच का कोण होता है वो प्रतिवर्ती कोण कहलाता है। क्या कहलाता है, प्रतिवर्ती कोण। अब पूर्ण कोण के बारे में आपको जानकारी दे दिए थे कि पूर्ण कोण जो होता है वो टोटल होता है तीन सौ साठ। चार तरह का कोण आपको पता चल गया ना, चार तरह का कोण पता चल गया। नब्बे से कम न्यून कोण, नब्बे और एक सौ अस्सी के बीच में अधिक कोण, एक सौ अस्सी और एक सौ तीन सौ साठ के बीच में प्रतिवर्ती कोण, और पूर्ण कोण तीन सौ साठ, पूर्ण कोण तीन सौ साठ। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखिए क्या कह रहा है हम लोगों से कि दो कोण जिनका योग एक सौ अस्सी के बराबर होता है क्या कहलाता है। यानी कि दो कोण होगा, अगर हम उन दोनों कोणों को जोड़ दें तो उन दोनों कोणों का जो कोण होगा वो एक सौ अस्सी डिग्री हो जाएगा, वो कोण कहलाएगा संपूरक कोण। क्या बोलते हैं, संपूरक कोण। ठीक है, तो मान लीजिए कि दो कोण संपूरक तब होगा जब उन दोनों को जोड़ने पर कितना आना चाहिए, एक सौ अस्सी आना चाहिए। ठीक है, चलिए अगले सवाल पे आते हैं। अगला सवाल देखते हैं क्या है हमारा। कह रहा है कि बीस का पूरक कोण क्या होगा। ठीक है, अब देखिए आपको पूरक बोला है निकालने के लिए, तो बीस का पूरक, तो पूरक कोण जो होता है ना, दो पूरक कोणों का योग कितना होता है, ठीक है, नब्बे डिग्री। दो पूरक कोणों का योग कितना होगा, नब्बे डिग्री। और दो संपूरक कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी। अभी आपने देखा। अब देखिए बीस का पूरक कोण, तो बीस का पूरक क्या होगा, तो बीस में आर कितना जोड़ेंगे कि नब्बे हो जाएगा, तो सत्तर, तो सत्तर आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए, यानी तो पूरक निकालने के लिए नब्बे में से घटा दीजिए। दो कोण जिनका योग नब्बे के बराबर होता है क्या कहलाता है, अभी आपने पढ़ा अभी आपने पढ़ा, अभी तुरंत आपने बताया आपको कि पूरक होता है, ठीक है। चलिए पैंतालीस का पूरक, देखिए पूरक का मतलब क्या, नब्बे, तो आपको नब्बे पुराना है तो पैंतालीस में कितना जोड़ेंगे, पैंतालीस जोड़ेंगे तब ना पूरक होगा। संपूरक का बात नहीं कर रहा है, पूरक का बात कर रहा है, ठीक है। पचपन का पूरक, अब पचपन में कितना जोड़ेंगे कि नब्बे हो जाएगा, तो पचपन में कितना जोड़ेंगे कि नब्बे हो जाएगा, तो पैंतीस जोड़ दीजिए, नब्बे हो जाएगा, तो पूरक हो जाएगा, ठीक है। चलिए, या नहीं तो जो ऐसे निकाल लीजिए, या नहीं तो नब्बे में घटा के भी निकाल सकते हैं, दो तरीका है। और चौबीस का पूरक, चौबीस में कितना जोड़ेंगे कि नब्बे हो जाएगा, बताइए। चौबीस में हम लोग छियासठ जोड़ देंगे तो नब्बे हो जाएगा, या नहीं तो आप नब्बे में चौबीस को घटा दो तो दस में से चार जाएगा छः, और यहाँ पे आठ बचा, आठ में से दो जाएगा छः, छियासठ आ गया। या तो पूरक कोण का वैल्यू आप नब्बे में घटाकर बता सकते हैं, या तो हम जैसे आपको बता रहे कि चौबीस में कितना जोड़ेंगे कि नब्बे हो जाएगा, पूरक कोण बनाना है तो नब्बे बनाना है तो छियासठ जोड़ेंगे, ऐसे भी बना सकते हैं या नब्बे में घटा करके भी। बयालीस का पूरक कोण, पूरक निकालना है तो नब्बे में बयालीस को घटा दीजिए, दस में से दो जाएगा आठ, आठ में से चार जाएगा चार, यानी forty eight option number B हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा। अठारह का पूरक कोण क्या होगा, अब देखिए पूरक निकालना है तो नब्बे में किसको घटाएंगे, अठारह को घटाएंगे, दस में से आठ जाएगा दो, आठ में से एक जाएगा सात, यानी कि बहत्तर, ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर होगा। तैंतीस का पूरक कोण आपको बताना है तो नब्बे में से आपको तैंतीस घटा दीजिए, दस में से तीन जाएगा सात, आठ में से तीन जाएगा पाँच, यानी कि fifty seven option number D हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अगले सवाल पे आते हैं, अगला सवाल देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, संपूरक। संपूरक का मतलब क्या, दोनों को मिलाने पर कितना आना चाहिए, एक सौ अस्सी। अब यहाँ पर जितना भी खेला होगा अब एक सौ अस्सी पे होगा। बीस का संपूरक, तो बीस में आखिर कितना जोड़ेंगे कि एक सौ अस्सी हो जाएगा, संपूरक करना है ना, एक सौ अस्सी हो जाएगा तो एक सौ साठ, ठीक है। या नहीं तो एक सौ अस्सी में आप बीस को ऐसे घटा करके भी बना सकते हो तो आपका एक सौ साठ आंसर आ जाएगा, ऑप्शंस नंबर सी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आते हैं हम लोग सिक्सटी फोर पर। चौंसठ का संपूरक कोण क्या होगा, संपूरक बोला है, पूरक बोलता तो नब्बे से काम करते, संपूरक बोला है तो एक सौ अस्सी से काम करेंगे। एक सौ अस्सी में चौंसठ कम कर दीजिए, दस में से चार जाएगा छः, और यहाँ पे बचा सात में से छः जाएगा एक, एक पहले से है तो एक सौ सोलह डिग्री, ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब आते हैं नेक्स्ट एक सौ बीस का संपूरक, इसको आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए कि एक सौ बीस का संपूरक कौन क्या होगा, साठ होगा, सत्तर होगा, पचास होगा या फिर नब्बे होगा। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पे जाए। मिलते हैं अगले वीडियो में, थैंक यू.